The Chronicles of the Narnia book seven the last battle chapter twelve through the stable door. वहाँ इतनी रोमांचक और खतरनाक जंग चल रही थी कि जिल उसे दिए गए आदेश भूल ही गई थी कि उसे सफ़ेद चट्टान पर चढ़ना था। पर तभी उन सबने एक भयानक मंजर देखा। उन्होंने देखा कि एक कैलरमैनी सैनिक किसी चीज़ को लेके भाग रहा है। जब वो सैनिक आग के सामने आया तो ये साफ़ दिख रहा था कि उसके हाथ में जो है वो अपने हाथ पैर मार रहा है। वो यूस्टस था, जिसे उस सैनिक ने अस्तबल का दरवाज़ा खोल के उसमें फेंक दिया। टेरियन और जूल उसे बचाने उसकी ओर भागे, पर कैलरमैनी सैनिकों ने अस्तबल के दरवाजे के सामने एक कतार सी बना ली, जिसके चलते कोई उसकी मदद करने नहीं जा पा रहा था। वो बौने भी अभी तक वहीं थे और कैलरमैनी और नार्नियंस दोनों तरफ़ के लोगों और जानवरों को मार रहे थे। रिश्ता तरकान ने अपने सिपाहियों में से तीस को टेरियन और टोली से निपटने को भेजा और बचे हुओं को बौनों से। वो लड़ाई ज़्यादा देर नहीं चली। रिश्ता अपने आदमियों को कहता रहा कि ज़िंदा पकड़ लो, जितने हो सके ज़िंदा पकड़ो। और इसके सिपाहियों ने ग्यारह बौने ज़िंदा पकड़े भी और उन्हें उस अस्तबल में फिकवा दिया जिसे अब वो ताश का मंदिर बुलाने लगा था। वो सब जाप सा करने लगे, ताश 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 ताश। अब वो तशलान वाली कोई बकवास नहीं, ताश ताश ताश। जब ये सब चल रहा था तो सफ़ेद चट्टान वाली टोली को एक छोटी सी बहती हुई पानी की नाली मिली, जिससे उन सबने अपनी प्यास बुझाई। तभी रिश्ता उस सफ़ेद चट्टान के सामने आया और उसने बोला कि जो जानवर अभी मेरी तरफ़ आ जाएगा, मैं उसकी जान बख्श दूँगा। सुअर टिसरॉक के पिंजरे में जाएगा, कुत्ते टिसरॉक के पालतू बनेंगे और यूनिकॉर्न्स के सींग मैं अपने हाथों से छीलूँगा, जिसके बाद वो आम घोड़ों की तरह गाड़ी खींचेंगे, जिसके जवाब में उसे बस गुस्से वाला गुर्राना ही मिला, जिसके जवाब में रिश्ता ने अपनी सेना को उन सब पर धावा बोलने को कह दिया और साथ में ये भी कहा कि दो पैरों पर चलने वालों को ज़िंदा पकड़ के लेके जाना, जिसके बाद narnia के आखिरी राजा की आखिरी जंग शुरू हो गई। उन लोगों के लिए सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि दुश्मन के पास भाले थे। तरकान और उसके सैनिक जब narnia में घुसे थे तो वो व्यापारी बन के एक दो करके आए थे और भाले नहीं लाए थे, क्योंकि भाले ऐसी चीज़ है जो छुपाई नहीं जा सकती। पर जब बंदर ने औहदा पा लिया और कैलरमैनी खुल के narnia में आ जा पा रहे थे, ज़रूर तभी वो भाले लाए होंगे। भालों की सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि इससे पहले कि यूनिकॉर्न के सींग छाती में जाता या जंगली शूकर के दांत और सींग जांग में घुसते, उससे पहले ही भाला उसे रोक देता। टिरियन और टोली अपने शरीर की हर मांसपेशी का इस्तेमाल करके लड़ रहे थे। टिरियन एक समय पे बीस से लड़ रहा था और उसने अपने आसपास कई चीज़ें देखी। किसी हट्टे कट्टे सैनिक को जिल को उठा के लेके जाते हुए देखा, पर वो कुछ नहीं कर पाया। और उसने ध्यान दिया कि कैलरमनी सैनिक उसे उस अस्तबल में ठूस के किवाड़ भेड़ने की फिराक में है। रिश्ता उससे लड़ रहा था और एक सैनिक अस्तबल का दरवाज़ा खोल के खड़ा था। टेरियन के दिमाग की बत्ती जली और उसने अपनी तलवार ज़मीन पर गिरा के सामने की ओर छलांग मारी। उसने तुरंत रिश्ता को उसके कमर के पट्टे से पकड़ा और उसके साथ अस्तबल में कूद गया।
अब रिश्ता के सैनिक चिल्लाने लगे, ताश ताश ताश, अगर ताश को तरकान चाहिए तो वो उसे ले ले। अस्तबल के अंदर कुछ पल के लिए तो टिरियन को संभलने में लगे, जिसके बाद उसने देखा कि वो एक रोशनी में खड़ा है। उसने अपने बगल में रिश्ता को खड़े देखा, जो कि सामने किसी चीज की ओर इशारा कर रहा था। टिरियन ने उस ओर देखा तो कोई उनकी ओर आ रहा था। वो ताश था, पर वो उतना बड़ा नहीं था जितना उन्हें पहले दिखा था, पर दिखने में वैसा ही था, बाज का सर और इंसानी शरीर। ताश को देख रिश्ता ने अपने चेहरे अपना हाथों से ढक लिया और जमीन पर चेहरे के बल लौट गया। ताश पास आया और उसने कहा, रिश्ता तुमने मुझे यहाँ पुकारा है, क्या कहने के लिए है तुम्हारे पास? रिश्ता जंग के मैदान में तो बहुत बहादुर था, पर उसकी सारी बहादुरी बह गई जब उसे पता चला कि ताश असल में है। ताश ने झटके से रिश्ता को उठाया और अपनी बगल में दबा लिया, जिसके बाद वो टिरियन की ओर अपनी आंखें गड़ा के देखने लगा। पर तभी ताश के पीछे से आवाज आई, निकल जा यहाँ से दानव, अपने हक का शिकार ले और इसे अपने गढ़ में ले जा, narnia से चला जा, असलन के और उसके पिता समुद्र पार के राजा के नाम पे चला जा। जिसके बाद ताश रिश्ता को लेके उड़ गया। टिरियन ने देखा कि वो आवाज सात राजा रानियों की थी। उन्हें देख टिरियन हैरान था। उसने देखा कि जिल और यूस्टस भी उनके साथ हैं और जंग के हालात की जगह साफ सुथरे और शानदार कपड़ों में हैं। वो सब शानदार लिबासों में थे और सारे राजाओं ने चेन की कमीज पहनी हुई थी। टिरियन को उनके सामने खून पसीने और मिट्टी में सने होकर खड़े होना थोड़ा अजीब लग रहा था, पर जब उसने देखा तो वो खुद भी साफ सुथरा हो गया था और उसके कपड़े भी बदल गए थे। जिल आगे बढ़ी और उसने कहा कि आइए मैं आपको उच्च राजा पीटर से मिलवाती हूँ। टिरियन आगे बढ़ा और अपने एक घुटने पर बैठ गया। उसने पीटर का हाथ चूमा और पीटर ने उसके दोनों गालों को। पीटर ने उसे मिलवाया रानी पॉली से और बताया कि ये उस दिन यहाँ आई थी जब असलन ने narnia को बनाया था। पॉली के बगल में था एडमंड, जिसकी लंबी सी दाढ़ी थी। उसके बगल में डिग्री था और उसके बगल में लूसी। पीटर ने जब टिरियन को लूसी से मिलवाया और बताया कि वो है उसकी बहन रानी लूसी, तो टिरियन ने पूछा कि आपकी तो दो बहनें थी ना? लूसी ने कहा कि हाँ, सूजन, पर अब वो narnia की दोस्त नहीं है। उससे हम जब भी narnia की बात करते हैं तो वो इस सबको कहानी बताती है। उसने अपना बचपन इस इंतजार में गुजार दिया कि वो जिस उम्र की है उस उम्र की हो जाए, और अब जब वो उस उम्र की हो गई है तो वो इसमें लगी है कि हमेशा उसी उम्र की रहे। उसे लिपस्टिक, लत्ते और न्योतों के अलावा किसी चीज़ की नहीं पड़ी। हमेशा से उसे बड़े होने की बहुत जल्दी थी। खैर जो भी है, हम अब उसकी बात नहीं करेंगे। Chapter thirteen, how the dwarfs refuse to be taken in.